पुस्तक एमद अल हलो कित्यो सुरंदर मनन्दी कहाणी हैं बुद्धी देश्च खंडत हुन्दियां बुद्ध मूर्तियां कल्पना तो सिमर्ती ताकदाय सफरी का जीब वगरीब के समदा अनभव हुन्दै किसी दूर दराड़े देश बारे पाड़ सुनके उदे पुगोल, सड़का, रस्तेयां ते चल दे फिर दे अजनभी लोका हुन्दे उना दियां गतीविदियां बारे अपनी कल्पना नाल जड़ा संसार तुसी उसारे हुन्दै उसे पल तो तुंदला होना शुरूर हो जान्दै जदो तुसी उस देश दी तर्ती ते पहला क कदम रख दियो ते उस कल्पित लोक दे मूल पातरांच होद एक पातर बनके शामल हो जान्दै उनाल तुंद दे गिलाफ वांगु सारी गे उस माया नगरी दा टांचा तुंबा तुंबा होके खेड जान्दै जदो तक तुसी अपने कदमा नाल कल्पना दे उस देश तुसी नाल ले होंदे थाइलन्ड दी राज्ता नी बैंकोक उते उस दिन सुर्मई रंग दा आसमान तनेया होया सी सैमोन दे मुख बजार विच थाई चीनी बर्मी मोन ते पार्ती चेरे मुरे वाले लोकां दी मिली जुली पीड़ दा कडमा ससी सिलों पिंडनु जान्द सडक ते सजे खबे पासे वालियां चोटियां सडकाँ वी फीड़ नाल परियां हुईयां सान्द स्वेर देयजे दासी वजे सान पर बैंकोक दी मस्रूफ दोड़ पाज सिखर दे सी सडक दे कंडे एक उच्चे चबूतरे ते खड़के मैं उना पलां ते उना पलां दे फलक ते बन रहे एक खास द्रिश नू तमाम चीजांदे संदर विचोसे रंग टंग रूप सरूप चित्रत कर लेन दी कोशिश श्वेच सान् मेरे कुले नी मोलत नहीं सी के पटड़ी दे एक दूज्ये दे उपर नू चड़ी आउंदी पीड तुआ लग होके कोई कल्ली मैं फूस जगा लबलवा एसली फ्रेम चो लंगरी बे लोडी पीड नू इक खातनाल रोकी खड़ा मैं कदी नवनीत नू हदायतां दे रहे आ असी क्यों हाले भी मौजवूद भी आई जा नहीं छेती कोण बदल के असी दुज्या शॉट लिता फिर तीजा फिर चो था ते जुद मैंनू येकेन हो गया कि ओ पाल जड़ी हू भू हू फिर कदे नहीं दुराहे जानगे अपने सारे फोटो वेरवियां समेथ कैमरेज क वखरा राख दिता जाए ता हू अपने महत्तवदा पे दसन लग पेंदे सरसरी तो अरते हो द्रिश्क सदा रंजया ते गयर जरूरी लग दे ते बड़ी असानी ना लखों ले होके नदी दे वहां अच वय भी सकता है एक लिश्कारे वांग उच्छल के लोप भी हो सकता पर जे उन्हों चांट के उस से लाब तो अलाग कर देता जाए तो उदे लिश्क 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 कर दी रहन दी है उच्छमकारे मार दी रहन दी है जो कि असल उस द्रिश दी एहमियत हुन दी है एक काम के से चापा मार कारवाई वरगा हुन दै मैक्रो दे माइक्रो नू जड़ा द्रेशोन सा डेकुल सुरख्यत सी, ओस्चु सुर्माई असमान नू छोंदी आई मारतां दी जबाड़े अंचुं, जीब वो आंग बार निकल दी लंबे चोड़ी सड़क सी, जिस्ते बेह साबा ट्राफिक सी, दोवां पटडियां ते हलो हली ओंदी जान्दी लोक सन इमारतांच पेड अंदर बार आजा रही सी, सिगनल होन तो बाद कारां बसा मुट सैकलांदा हजूम क्रॉस करदी सड़क ते दोड़ पयासी, उपर ट्रैक ते स्काय ट्रेन लांग रही सी, हुटवाथी दुकानां ते फल, फुलां तो लैके केकडे कपड़ें ताक सब कुझ वेकरियासी, शोपिंग मौल दे बार लगी वड़ी स्क्रीन ते लगातार मशूरियां फ्लैश होरियां सान ते पेड ट्रैफिक गल बादी मिली जुली, कामा रोली चाले द्वाले दियंद कानात उठ दे, तेज थाई चीनी संगी दे स्वार रल गड हो रहे सान, ते गुड़ेटे की सिर्नवाई प्रार्थनाच लेन सी, पटडी तो लंगरे लोग सावधानी नाल रस्ता चाट की अगेवाद रहे सन, सामने पासियों वाले वी सतकार नाल पूरा चुक के गान निकल रहे सन, आले द्वाले मची कडमस तो पूरी तरां बेखबर औरत प्रार ना खतम होन ते पिक्षूने औरत नो अशीरवाद देता गली वेल चला गया, औरत वी चुस्त चालनल खट-खट कर दी हुए अपने राट उर्पई पीड गुम हो गई, ये आमजिया लगणवाळा द्रेश मेरे ली महत्ता पूरन सी, क्योंके थाइलन्दी चित्रिक दुतरम चे गेरी निष्ठा, ये थाई देश ते थाई जीवन शैली दी पचान है, इस पचान नू लीक दे हुए कई तरह दे वकवक द्रिश असी अलग अलग जगाते फिल्मा चुके सी, पिछले कई दिना तो टेक्सी, बस, स्काइट्रेन तुक तुक दा सफर कर दे, त इस शूटिंग दा साजो समान लदी, पैदल तुरदे हुए, असी ओक कई जगावा लब-लब के गाच अडियां सी, जना नल थाईलेंड दी एक मुकमल तस्वीर तियार कर सकी, इकज़े देश दी तस्वीर, जिते दुनिया सब तो लम्मे समय तक राजशाही रही है, ऐसा जिस देश दा राज तरम है ते जिदे समीदान दे मुताबक देश दा राजशा कोई बुद्धी हो ही हो सकत है, इहो जिया देश जिते सुख समीदा वांदियां सारियां अधुनिक चीज़ां मौजूद ने, जिते आली शान मैल ते मेगा माल हन, उना दे नाली उनने शान जिते जगा जगा ते मंदर स्थापत हैं, इत्थो ताके दफ्तरां दे आहातियां विच वी मंदर बने हैं, जिते करमचारी शर्दा नाल सेरनवा की दफ्तर अंदर दाकल होंदे हैं, जिते सेंकडे नी हजारां दी गेंटी जबुद मूर्ता मंदर दफ्तरां दुकान ना ते कराच बुद्धिया मूर्तिया परिया पया हन। ते कराच बुद्धिया पया हन। ते कराच बुद्धिया मूर्तिया पया हन। इस थिती होर ज्यादा इस कारण उल्ज जांदी क्योंकि एकता टेक्सी वाले विखाये जारे नक्षे तो बिल्कुली अच्छोर हैंदे तो जाए कि अपनी गाल ना समझ सकन कारणों कुझ दा कुझी समझ बैठ दे पंजाबी अंग्रेजी तो इन्नी उन्ने कोरे सी जिनने असी थाई चीनी दू अंग्रेजी नामा वाला नक्षाओना ले बेकार सी थे थाई वेच चपे नामा वाला साडे ले गो रखतन दा उच्यारन दे काड़े माले कारण अर्थ दा नर्थ हो चुक्या है ये सानू ओदों पता लगदा जो दो ड्राइवर बड़ी हली मीनाल टैक्सी दा दर्वाजा कोल के मीटर ते लिखे के राईवाले इशारा कर रहे हुंदा नब नीदा ख्याल सी सानू ठगया जा रहे है निमें के ड्राइवर कई जगा कर दे हन पर उना दे साव विहार चेरे दी मुस्कुराण दे किसे तरां दी बैस बाजी दे बजाई मासूम जई चुप हर वारो नू शशो पंच पादें दी क्यों कोई विरोध कर सके थाइलन दी तस्वीरू लीकन दी परकेरिया विच थाई लोकां दी एस चुप नल हर जगा मेरा वास्ता पिया अजई चुप जो बदो बदी त्यान खेच दी है प्लैटफॉर्म ते ट्रेन रुक दे सब या पीड़ दा परागा डबेच दाखल हुन दे यात्री सीटां दी बैठती चुप चाप जानता किताब पड़ंच डुब जान दे है याए एरफोन लाके संगीत सुननच सौ यात्रीया वड़े डबेच ट्रेन दी अवास तो सिवा होर कोई अवास ही नही बस टॉप दे यात्रीया दा हजोम सडक तो उठ दे ट्रैफिक दे रोले गोले विच एकदम अवाक खड़े मोटर बोड तो सुवारिया दे लंबी कतार जग मगों दी जेटी ते उतर दिया पर पाणी दी छपाक छपाक दे लंगर दे पिस्टन दी ची ची तो इलावा सब मूख है बारां सीटां वाले तुक तुक तो सुवारी अपने टिकाने ते उतर के ड्राइवर नू चुप चाप पैसे दे के अगेवाद जान दी है स्वेरे दस वज़े ही सड़क ते लमा ट्रैफिक जाम है पर जाम इंजदा जमें किसे ने उदी आतमा तू ले हुए ना चींची न पॉँँपो ना ललकारे मारंदियां वाजां ना ही कोई बैसम बैसी बलके सब गड़ियां चो बुत बनी बैठे जाम को लंदा इंतजार कर रहे हैं इस तरह नियां प्रिख्या दियां कडियां तो ये साबत हुंदा सी के चोप बनावटी नहीं बलके उना दे सुबादा हिस्स है थाई लोग जीवन दे इस तरह दे ही शौट्स लेंदे हुए मैं सोच रहा सी कि आखर इस चोप दा कारण की है इस चोप विच दूसरें प्रती निरादर या त्रिसकार दी पावना नहीं बलके आदर ते सतकार है ओ अंतर मुखी भी नहीं हान बलके दूसरें दी मदद वास्ते हर वेले हाजर नहीं ओ किसे दुख जड़ूंगे फिकर चो डुबे होन कारण भी चुप नहीं बलके सैज हन कि ये चुप उस उथल पुथल वाले दौर दी देन है जिने मचेरियां दे उस छोटे जे पेंड बैंकोक नू जिते नदियां नालेयां दा जाल वेचे आ सी ये आधुने एक महा नगर्च तब दील कर देता जितों दे बाग बगीचियां ते चो ने दे लैलाय कर दे खेतां चो वेख दे वेख दे कंक्रीट दियां बहु मंजली मारतां सेर कड़ के खड़ियां हो गईयां ते वगदियां नदियां ते नालेयां नू सड़का ने हड़ा पलेयां क्योंकि उस बैंकोक दी जड़ी कदी दो मूल शब्दां बांग ते काक नू मिला के बढ़ेयां सी जिता अर्था नदी कंडे वस्या ओलिव फला वड़ा पेंड इचुप अपनी तर्त तो उखडन क करके पैदा हुए खिला ते पिता पुर्खी जीवन शेली हत्ता चु निकल जान दी कारण ता पैदा नी हुए रवाइती तो और ते थाइलन्ड दी 90 फी सदी अबादी खेती ते निर्बर सी ते मुख रूप चे थे चौड़ां दी ही पैदावार हुंदी सी पर उन्नी चुरंजातो बाद थाई अर्थ चारेदा रूपो दो बदलना शुरू होया तो दो एक पासी अंतर आश्ट्री बजार चु चौड़ां दी जोर दार मंगने दुझे पासे वपार समझाते मुतावक थाई राजनी अमरीका दे दबाहेट अपने दरवाजे पच्छन दे व जिना नालां तर आश्ट्री वपार दे लई चौड़ां दी वत वद पैदावार किती जाई इना कनूना दी कारण बहुत सारे छोटे किसाना दियां जमीना जांदियां लगी है पूंजी नवेश दे नमे काईदे मुताबक खरा साबत ना होन कारण उजल्दी कर्जदार ह गए उन खेती परदान पेंडू थाई समाज दा नक्षा पूरी तराम बदल चुका सी उन्नीवी सदी द्यांत तक बेज मेने हो चुके किसाना नू नमे नमे बढ़े शेरांवाल परवास शुरू कर देता ते सन्नती नगरांच तेजी नाल वद्रे मजदूर जमाद दा हि